ओम शांति, आपका स्वागत है आपके ही YouTube channel see the soul the truth lies within में और आज का हमारा तीन सौ चौंसठवें दिन का ईश्वरीय वरदान, जहाँ परमपिता परमात्मा हमें सिखा रहे हैं कि हमें पुरुषार्थ, पुरुष हुआ आत्मा, पुरुषार्थ मतलब कि हम कहते हैं मेहनत उसको Hindi में, उसका दूसरा मीनिंग, लेकिन पुरुष अर्थ मेहनत करना। हम शरीर अर्थ तो मेहनत करते हैं, कमाई करते हैं घर के लिए, खान पान के लिए, रोटी कपड़ा मकान, लेकिन परमात्मा कहते हैं पुरुष मतलब आत्मा के लिए भी कुछ मेहनत करो। तो वो पुरुषार्थ क्या है उसको हम समझेंगे अभी। तो बाबा कहते हैं हेडिंग में पुरुषार्थ की यथार्थ, यथार्थ मीन्स सच्ची, ट्रुथफुल विधि द्वारा सदा आगे बढ़ने वाले सर्वसिद्धि स्वरूप भवा। मतलब क्या है इसका वो समझते हैं। परमात्मा कहते हैं पुरुषार्थ की यथार्थ विधि है अनेक मेरे को परिवर्तन कर एक मेरा बाबा। बाबा मतलब पिता। तो हम कहते हैं अनेक मेरे को, हम मेरे मेरे क्या हो गया है, मेरे परिवार वाले, मेरे साथी, मेरे संबंधी, मेरे घर, मेरी गाड़ियां। परमात्मा कहते हैं ये सब कुछ मेरा मेरा जो करते हो, जिस कारण से हमारी अंतमति सुगति, जो कहते हैं कि अंत में शरीर छोड़ते समय आपको क्या याद आया, आप उसके अनुसार ही या तो परमात्मा के पास या तो इस दुनिया में रह जाओगे, फिर से आपको जन्म लेना पड़ेगा। तो अंतमति सुगति हमारी ये ना हो कि हमें अंतकाल में कहते हैं कि घर याद आए, अंतकाल में धन याद आए, अंतकाल में स्त्री याद आए, अंतकाल में हस्बैंड याद आए। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं मेरा मेरा उनको बोलना बंद करो। तो मेरा क्या, मेरा तो एक सिर्फ बाबा मतलब कि परमात्मा ही मेरा है, बाकी कोई मेरा नहीं है। क्योंकि हर जन्म में हर कोई व्यक्ति, हर कोई चीज हमारा साथ छोड़ के जाती ही है, लेकिन साथ कौन रह जाता है? एक साथी जो कि हमेशा रहता है साथ तक, जन्मते और शरीर छोड़ने समय तक, वह केवल परमपिता परमात्मा। तो किसको मेरा मानना है? मेरा बाबा, मेरा पिता। इस स्मृति में रहना और कुछ भी भूल जाए लेकिन यह बात कभी नहीं भूले कि मेरा बाबा। बाकी सब भूल जाओ आप, चीज़ें कहाँ रखी हैं, बैंक में कितना पैसा है, अकाउंट कहाँ कौन से हैं, ये चीज़ें भूल जाएं। अरे हाँ, प्रॉपर्टी कहाँ खरीद के रखी थी वो भी भूल गए, लेकिन कौन ना भूले? मेरा बाबा। मेरे को याद नहीं करना पड़ता।
कोई अगर मेरा होता है तो उसको याद करना पड़ता है। मेरा हस्बैंड, मेरी वाइफ, मेरे बच्चे, उनको हम मेरा मेरा कहते हैं, उनको याद करने में कोई तकलीफ होती है क्या? नहीं होती है ना। तो परमात्मा को क्या हमने अपना मेरा बनाया है कि उनको पराया रखा हुआ है? अगर हम परमात्मा पिता को अगर हम कह देते हैं कि वो भगवान है तो उनको हमने दूर कर दिया, गॉड कह दिया दूर कर दिया, अल्लाह कह दिया तो दूर कर दिया। लेकिन बाबा कहा, पिता कहा, मेरा साथी कहा, संबंधी कहा, तो जाकर वो हमारे प्यारे हो जाते हैं, निकट हो जाते हैं। तो दोनों में बहुत अंतर है, भगवान कहने में और पिता कहने में, दोनों में बहुत अंतर है, भावना ही परिवर्तन हो जाती है। इसलिए परमात्मा कहते हैं कि मेरे को याद नहीं करना पड़ता, उसकी याद स्वतः आती है। तो क्या हमने भगवान को मेरा बनाया है कि अभी भी दुनिया की चीज़ें, दुनिया के व्यक्तियों को, साथी संबंधी को मेरा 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 कह करके उसी उलझनों में फंसे हुए हैं, दुख में फंसे हुए हैं, उनकी टेंशन्स में फंसे हुए हैं, है ना, उनकी चिंताओं में फंसे हुए हैं। तो परमात्मा कहते हैं मेरा कौन? बस उसका आंसर आपको पता होना चाहिए अभी तक। तो मेरा बाबा, बाबा पिता। तो दिल से कहते हो तो योग शक्तिशाली हो जाता है। और अगर दिमाग से कहा, कुछ संबंध दिमाग के होते हैं ना कि इनसे मेरे को फायदा क्या मिलेगा, और कुछ संबंध होते हैं दिल के होते हैं कि उनसे मोहब्बत होती है, उनसे प्यार होता है। क्योंकि परमात्मा पिता ने क्या दिया? परमात्मा पिता हमें ज्ञान देते हैं, हमें अपने पूर्व जन्मों का ज्ञान देते हैं, जो कि हमें कहीं और किसी भी शास्त्र में नहीं मिलता कि तुम पिछले जन्मों में क्या-क्या जन्म लेके आए हो। ये खुलासा कौन कर सकते हैं? केवल परमपिता परमात्मा, कि तुम सतयुग में क्या थे, त्रेता में क्या थे, द्वापर में क्या बने, अब कलयुग में क्या बने, और कलयुग कब खत्म होगा और उसके बाद तुम कब जाओगे वापस ऊपर। ये सारा ज्ञान केवल डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और मुख्य एक्टर परमपिता परमात्मा ही दे सकते हैं। तो परमात्मा से प्यार क्यों होगा? क्योंकि हमें उनसे सुख, शांति, प्रेम मिलता है। कैसे मिलता है? ये सारा ज्ञान मिलने से हमारी आंखें खुल जाती हैं। जो मन की भटकन होती है, फ्यूचर में क्या होगा, पास्ट में क्या हुआ, अभी क्या करूं, ये जो स्ट्रेस होता है, ये टेंशन जो होती है, जब हमें मिल जाता है सृष्टि चक्र का ज्ञान कि पाँच हज़ार वर्ष का चक्र है, वो सारा जब ज्ञान मिलता है तो परमपिता परमात्मा से प्यार होता है कि आपने सच्ची में मेरे मन की भटकन को आपने रोक दिया। तो जिससे फ़ायदा होता है वही तो मेरा होता है ना। तो परमात्मा कहते हैं ये जब मैं ज्ञान देता हूँ तो तुम्हारी मन की भटकन रुकती है, तब जाके तुम मेरा मेरा बाबा कहना शुरू करते हो। नहीं तो भक्ति में तुम क्या कहते हो? भगवान है, परमात्मा है, डर के रहो उनसे, ईश्वर है, है ना, कोई कुछ गलत कर्म मत करो। लेकिन अभी क्या करना है? उसका ज्ञान परमात्मा पिता बन करके, शिक्षक बन करके और सतगुरु बन करके हमें देते हैं इस समय। फिर बाबा कहते हैं मेरा बाबा दिल से कहते हो तो योग शक्तिशाली हो जाता है। योग मतलब परमात्मा से जोड़, संबंध।
मित्रता, ये शक्तिशाली हो जाती है। तो इस सहज विधि से सदा आगे बढ़ते हुए सिद्धि स्वरूप बनो। सिद्धियाँ क्या होंगी उससे? सबसे पहली सिद्धि है कि आपके मन के अंदर शांति होगी। आप तीनों कालों को पहचान जाओगे, त्रिकालदर्शी, त्रिनेत्र का ज्ञान तो मिल गया, तीनों कालों का ज्ञान। भूतकाल क्या थे पिछले जन्मों में आप, क्या क्या आपने अच्छे कर्म किए, क्या क्या पाप कर्म किए, क्या क्या चीजों को भुगतना है। वर्तमान काल मुझे क्या कर्म करने हैं, सबसे ऊँचा कर्म है परमात्मा की याद में, और भविष्य में मुझे क्या बनना है, क्या चीज के लिए तैयारी करें। दुनिया तैयारी कर रही है चाँद पे जाने की, परमात्मा कहने तुम्हें तैयारी करनी है धरती पर सतयुग बनाने की। देखो सोच कितनी अलग है, कितना फर्क है दोनों की सोच में। एक जा रहे हैं चाँद में क्योंकि यहाँ पे पानी की दिक्कत हो रही है, पानी की किल्लत हो रही है, एनवायरनमेंट की हालत खराब है, वेदर की हालत खराब है, तो दुनिया चाँद पे खोज रही है कहीं पानी मिल जाए ताकि हम वहाँ पे शिफ्ट हो जाए। परमात्मा कहते हैं यही धरती कलयुग नष्ट होकर के यही धरती पे स्वर्ग सतयुग बनेगा। तो भगवान की सोच और इंसान की सोच कितना अंतर है, है ना। तो इसलिए कहते हैं परमात्मा कि तुम्हें सिद्धियाँ मिलेंगी, तुम्हें सच्ची सच्ची सिद्धियाँ मिलेंगी अगर तुम इस ज्ञान को अच्छे से लेते हो। इसी के साथ आज का ये वरदान, ओम शांति।